Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। और आज मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ में Ghar par hi आप बढ़िया कलर की laal mirch ka pawder कैसे बना के तैयार कर सकते हैं वो मैंने दिखाया यहाँ पे। तो इसके लिए जो है कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं होती है, बस हमें जो है अच्छी क्वालिटी की मिर्चें लेनी होती हैं। ये वाली, ये बहुत ही ईज़िली मार्केट में मिल जाती हैं और बस थोड़ा सा देख करके लेना होता है कि अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, बढ़िया कलर होना चाहिए इनका। और इनको जो है हम इनकी जो डंठल है वो निकाल के हम अलग कर लेंगे, एक एक करके डंठल तोड़ देंगे इसकी। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो है डंठल तोड़ करके और ये मिर्चें ले ली हैं। तो सबसे पहले आप अगर अच्छी धूप है तो आप इसको धूप में डाल दीजिए, थोड़ा सा अच्छे से इसका जो मॉइस्चर है वो निकल जाए, क्योंकि मार्केट में भी जो होती है ना उसको थोड़ा सा सॉफ्ट रखने के लिए थोड़ा सा पानी की छींटें वगैरह मारी जाती हैं कि ये टूटे ना, साबुत की साबुत बनी रहे। तो अगर धूप नहीं है तो आप इस तरीके से इसको जो है डंठल तोड़ने के बाद में थोड़ा सा कढ़ाई में ड्राई रोस्ट कर लीजिए। ध्यान रखिएगा इसको ज़्यादा भूनना नहीं है, सिर्फ हमें इसके अंदर से मॉइस्चर निकालना है। तो ये हल्की हल्की जो है इसको चलाते हुए बस थोड़ा सा जब ये गर्म हो जाएंगे ना, बस हमको इसके इसको जो है निकाल लेना है। तो इसको भून लेते हैं। और इस तरीके से आप अगर करते हैं तो बढ़िया क्वालिटी की जो मिर्चें होती हैं, आप कलरदार मिर्च जो है घर पे ही रेडी कर सकते हैं। जो मार्केट वाली होती हैं उसके अंदर काफ़ी सारा कलर मिलाया जाता है, कुछ तो होती हैं जिसके अंदर बहुत सारे केमिकल भी डाले जाते हैं उसका कलर जो है बरकरार रखने के लिए। तो इसीलिए जो है आप कोशिश करें कि घर पे इस तरीके से बना लें तो आप जो है अच्छा और बढ़िया laal mirch ka pawder खा सकेंगे। कलर भी बहुत अच्छा आता है और स्वाद भी अच्छा रहता है, कोई इसके अंदर मिलावट भी नहीं होती है। तो जब भी आपको ज़रूरत हो तो आप इस तरीके से घर में जो है थोड़ी मिर्चों को भून करके इस तरीके से और बना सकते हैं। तो देखिए ये गर्म हो गई है, इससे ज़्यादा हमें नहीं भूनना है। अगर आप इसको ज़्यादा भून देंगे तो इसका कलर जो है वो मतलब थोड़ा सा कम हो जाएगा, फिर बढ़िया लाल कलर की मिर्च का पाउडर हमारा नहीं रेडी होगा। और थोड़ी देर इसको रख देंगे हम ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडी हो जाएगी उसके बाद में ग्राइंडर जार में डाल करके और इसका जो है बारीक पाउडर बना के हम तैयार कर लेंगे। तो अगर आप इसको धूप में सुखाते हैं, इस समय तो अभी मॉइस्चर ज़्यादा है मौसम में, तो थोड़ा सा टाइम लगता है इसको पीसने में। अगर ये जब गर्मी ज़्यादा होती है उस टाइम पे अगर आप मार्च अप्रैल में इसको पीसेंगे तो बहुत ईज़िली पाउडर बन जाता है। लेकिन अभी थोड़ा सा मॉइस्चर है तो इसलिए देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको पीसने में। और बस हमें इसे पीस के रेडी कर लेना है। ये देखिए तो अगर आप कुटी हुई लाल मिर्च बनाना चाहते हैं तो आप इसको इतना ही रहने दीजिए। और आप और अगर बारीक पाउडर बनाना है तो इसको थोड़ा और ज़्यादा पीस देंगे हम। और यहाँ पर मैं इसको छान नहीं रही हूँ। आप ये देखिए ढक्कन में कितना बारीक पाउडर हमारा लाल मिर्च का निकल के आया। आप कलर देखिए, कलर कितना बढ़िया नेचुरल इसका आया है। ऐसा लग रहा है जैसे इसके अंदर कलर मिलाया गया हो, कितना अच्छा कलर आ रहा है। और ये मिर्चें तेज़ भी हैं। तो देखिए हमारा जो पाउडर है बनके रेडी हो गया है। अगर आप इसको बारीक चाहते हैं तो आप जो है छलनी में आटा छाल, चालने वाली छलनी से इसको छान लीजिएगा, तो आपका जो है बहुत ही बारीक पाउडर रेडी हो जाएगा। लेकिन मैंने इसको ऐसे ही रखा है क्योंकि ये ठीक है सब्ज़ी वगैरह में इस्तेमाल करने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। और इसको मैंने बनाया है अचार में डालने के लिए, तो अचार की वीडियो में भी आपको ये जो इसका प्रोसेस है वो दिखेगा। तो आप देखिए कितनी बढ़िया लाल मिर्च है हमारी। और इस तरीके से आप पाउडर बना करके इसको कंटेनर में स्टोर कर लीजिए, काफ़ी टाइम तक चल जाती है, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होता है। तो आप लोग बताइएगा कि आपको मेरा ये मिर्ची पाउडर बनाने का तरीका कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। और channel पर नए आए हैं तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए बेल आइकन के साथ में, जिससे मेरे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल पाएंगे और आप मेरी वीडियो पहले देख पाएंगे। तो बहुत ही सिंपल सिंपल तरीके होते हैं, छोटी-छोटी टिप्स होती हैं जो हमारे किचन के कामों में बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। तो फ्रेंड्स मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye bye.